रिशब पंद को BCCI ने किया बैन प्लेओफ की रेस में दिल्ली कैप्टल्स को लगा बड़ा जटका दिल्ली कैप्टल्स ने आईपेल 2024 में जोरदार वापसी की है और टीम प्लेओफ की रेस में मजबूती से बनी हुई है टीम को अब अपने आकरी दो मैच खेलने है और इन दो मैचों में जीत के साथ उसको प्लेओफ में जगें मिल सकती है टीम का अगला मैच रॉयल चेलेंजस बैंगलरू से है लेकिन इस मैच से ठीक पहले दिल्ली कैप्टल्स को जोरदार जटका लगा है दरसर टीम के कप्तान रिशप पंथ पर बिसिस्याई ने एक मैच का बैं लगा दिया है इसके चलते पंथ बैंगलरू के खिलाफ होने वाला मुकाबला नहीं खेल पाएंगे पंथ के लाबा उनके साथी खिलाडी को भी बिसिस्याई की ओर से फाइन किया गया है